Hi guys, I am Mohit. Joker 2 release हो चुकी है और उसको देखने की तैयारी में मैंने देखी joker 1 और आय हाय हाय क्या मज़ा आ गया, सुकून। आज की वीडियो में मैं joker 1 की स्टोरी को डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं ताकि आपका भी रिवीजन हो जाए। तो कहानी स्टार्ट करते हैं। कहानी शुरू होती है 1981 के गॉथम सिटी में। जो लोग गार्बेज या कूड़ा कलेक्ट करते हैं वो 18 दिन से स्ट्राइक पर हैं, जिस वजह से दिनों दिन सिटी में कचरा इकट्ठा हो रहा है। जहां भी देखो कचरा फैला पड़ा है। सिटी की हालत बहुत ख़राब है, बीमारी फैल रही है, गंदगी से हर जगह चूहे हो गए हैं, रिसेशन चल रहा है, लोग गरीब होते जा रहे हैं और क्राइम दिनों दिन बढ़ रहा है। आर्थर फ्लैक एक छोटी सी कंपनी के लिए क्लाउन की नौकरी करता है। वो अपने फेस पर पेंट करता है और जो भी उसको बताया जाता है वो करता है, जैसे बच्चों के सामने क्लाउन बनकर डांस करना है या स्ट्रीट पर डांस करना कोई बोर्ड वगैरह लेके एडवर्टीजमेंट पर्पस के लिए। ऐसे ही एक दिन आर्थर सड़क पर क्लाउन बन के डांस कर रहा था, एक बोर्ड को हाथ में लिए, लेकिन कुछ लड़के आते हैं, उसका मजाक उड़ाते हैं, उसके बोर्ड को तोड़ देते हैं और भाग जाते हैं। आर्थर उनके पीछे भागता है और फिर वो लड़के आर्थर को गिरा के लातों से मारते हैं और उसका सारा पैसा लूट के भाग जाते हैं। जब लड़के उसे मार रहे थे तो वो कह रहे थे कि मारो इसको, ये बहुत कमज़ोर है, कुछ नहीं कर पाएगा। आर्थर को एक न्यूरोलॉजिकल बीमारी है, वो अपनी ऑकवर्ड सी हंसी को कंट्रोल नहीं कर पाता। जब वो दुखी हो या गुस्सा हो या कोई और इमोशन हो तो वो तेज तेज हंसने लगता है और हंसी को कंट्रोल नहीं कर पाता। आर्थर एक थेरेपिस्ट के पास रेगुलरली जाता है जिसको अपनी प्रॉब्लम्स बताता है। वो थेरेपिस्ट उसकी हेल्प करने का ट्राई करती है, उसको मेडिकेशंस, दवाइयाँ देती है। आर्थर स्टैंड अप कॉमेडियन बनना चाहता है, उसको लोगों को हंसाना अच्छा लगता है। आर्थर अपनी डायरी में लिखता है कि I hope मेरी डेथ ज़्यादा सेंस बनाए मेरी लाइफ से। आर्थर 7 डिफरेंट तरीके की दवाइयाँ ऑलरेडी ले रहा है क्योंकि उसको हमेशा ही बहुत बुरा लगता है और वो अच्छा फील करना चाहता है। आर्थर को लोग बुरी और नीची नज़रों से देखते हैं। जब वो अनकंट्रोल्ड हंसी को नहीं रोक पाता और वो लोगों के सामने ऐसे हंसने लगता है तो लोग उसे पागल समझते हैं। आर्थर घर में अपनी बूढ़ी माँ पेनी फ्लैक के साथ रहता है। वो अपनी माँ को बहुत प्यार करता है, उन्हें खाना खिलाता है, नहलाता है, उनका ख्याल रखता है। आर्थर और उसकी माँ हर शाम को एक टीवी शो देखते हैं, live with Murray Franklin. Arthur को ये टीवी शो बहुत पसंद है और ये शो वो बचपन से देख रहा है। इस शो का होस्ट है मरी फ्रैंकलिन। एक दिन आर्थर अपनी माँ के साथ ये शो देख रहा है और शो देखते देखते वो इमेजिन करने लगता है कि वो भी ऑडियंस के बीच बैठा हुआ है और मरी फ्रैंकलिन उससे बात कर रहा है, उसकी तारीफ कर रहा है कि कैसे आर्थर अपनी माँ का ख्याल रखता है और वो लोगों को खुश करना चाहता है, कॉमेडियन बनना चाहता है। मरी आर्थर को सबके सामने स्टेज पर बुलाता है, उसकी तारीफ करता है, उसे गले लगाता है। ऐसा सब इमेजिन करके आर्थर मन ही मन बहुत खुश हो रहा है। आर्थर की माँ पेनी फ्लैक गॉथम सिटी के बिलियनियर बिजनेसमैन थॉमस वेन को चिट्ठियाँ लिखती रहती है। उन चिट्ठियों में वो लिखती है कि हम बहुत गरीबी में रह रहे हैं, हमारी मदद करो।
पेनी फ्लैक ऐसी चिट्ठियां कई सालों से लिख रही है, लेकिन आज तक उसको कोई जवाब नहीं आया। पेनी फ्लैक तीस साल पहले थॉमस वेन के यहाँ नौकरानी का काम करती थी। पेनी फ्लैक कहती है कि थॉमस वेन बहुत अच्छे आदमी हैं, हमारी मदद कभी ना कभी वो ज़रूर करेंगे। थॉमस वेन कौन है? तो थॉमस वेन गॉथम के बिलियनियर बिजनेसमैन हैं, उनकी कई कंपनियां चलती हैं। वो ब्रूस वेन के बाप हैं। हाँ, वही ब्रूस वेन जो आगे चल के बैटमैन बनेगा। आर्थर जिस कंपनी के लिए क्लाउन बनने का काम करता है, वहाँ सभी को पता चल गया है कि आर्थर को कुछ लड़कों ने बहुत पीटा था। आर्थर का एक कोवर्कर रैंडल उसको एक रिवॉल्वर देता है और कहता है कि इसे तुम सेल्फ डिफेंस में यूज़ कर सकते हो अगर ज़रूरत पड़ी तो। आर्थर उस रिवॉल्वर को रख लेता है। कंपनी में आर्थर का बॉस उसको बुलाता है और कहता है कि वो बोर्ड वापस करो जो तुमने रख लिया है। आर्थर कहता है कि मैंने वो बोर्ड नहीं रखा, बल्कि उन लड़कों ने तोड़ दिया जिन्होंने मुझे मारा था। बॉस कहता है कि ये सब मुझे नहीं पता, मैं तुम्हारे पैसे काटूंगा। आर्थर बहुत गुस्सा हो जाता है, निराश हो जाता है और बहुत दुखी होके घर चला आता है। आर्थर स्टैंड अप कॉमेडियन बनना चाहता है और वो दूसरे स्टैंड अप कॉमेडियंस के शो में जाता है अपनी डायरी लेके। वो उनको सुनता है, नोट्स लेता है, वो देखता है कि किस तरह के जोक्स पर लोग हंसते हैं, किस पर नहीं हंसते, और उस हिसाब से वो नोट्स लिखने का ट्राई करता है। आर्थर के नेबरहुड में एक सोफी नाम की लड़की रहती है, वो सिंगल मदर है, उसकी एक आठ दस साल की बेटी है। आर्थर उसे पहली बार लिफ्ट में मिला है। आर्थर उसको फॉलो करता है, दोनों बात करने लगते हैं। आर्थर उसको बताता है कि वो स्टैंड अप कॉमेडियन बनना चाहता है। सोफी कहती है कि कभी मुझे भी अपने स्टैंड अप शो में ले चलो। आर्थर अब उसको अपनी गर्लफ्रेंड की तरह देखने लगता है। एक दिन आर्थर क्लाउन बन के छोटे बच्चों के लिए परफॉर्म कर रहा था एक हॉस्पिटल में, और डांस करते टाइम उसकी गन निकल के गिर जाती है, जिस वजह से उसका बॉस उसे फायर कर देता है। आर्थर जब कहता है कि रैंडल ने उसे गन दी थी तो रैंडल मना कर देता है और बॉस के सामने मुकर जाता है। अब निराश हताश आर्थर क्लाउन के मेकअप में मेट्रो से जा रहा है। उसी मेट्रो में एक लड़की को तीन लड़के छेड़ रहे हैं। ये लड़कों ने दारू पी रखी है और ये वेन इन्वेस्टमेंट कंपनी में काम करते हैं। ये सब देख के आर्थर ऑकवर्डली बहुत तेज तेज हंसने लगता है। वो अपनी हंसी को कंट्रोल नहीं कर पा रहा और इसलिए तीनों लड़के मिलके उसे लातों से मारने लगते हैं। आर्थर अपनी गन निकालता है और तीनों को गोली से मार देता है। तीनों को मार के वो भाग जाता है, स्टेशन पर वॉशरूम में पहुंच जाता है, गेट बंद करता है और वहाँ धीरे धीरे डांस करने लगता है। उसे बहुत रिलैक्सिंग फील हो रहा है क्योंकि लाइफ में पहली बार उसने बुली करने वालों को पलट के मारा था। फिर वो बहुत कॉन्फिडेंस के साथ सोफी के घर जाता है और उसे किस करता है। ये तीन मर्डर्स की खबर हर न्यूज़ चैनल पे चल रही है कि कैसे एक क्लाउन ने तीन अमीर लोगों को मार दिया जो इतनी बड़ी कंपनी में काम करते थे।
आर्थर अपनी थेरेपिस्ट से मिलने जाता है और उससे कहता है कि उसको सिर्फ नेगेटिव थॉट्स ही आते हैं, उसको लगता है कि वो एग्जिस्ट ही नहीं करता था, लेकिन अब उसको कॉन्फिडेंस आ रहा है किसी वजह से। थेरेपिस्ट आर्थर से कहती है कि अब से हम कभी नहीं मिल पाएंगे क्योंकि सरकार ने हमारी फंडिंग बंद कर दी है, अब सारे ऑफिसेस भी बंद हो रहे हैं। थेरेपिस्ट कहती है कि सरकार को तुम्हारे जैसे लोगों से कुछ मतलब नहीं। इन सब चीज़ों की वजह से आर्थर की सारी मेडिकेशंस और दवाइयाँ भी बंद हो जाती हैं। आर्थर पहली बार स्टैंड अप कॉमेडी ट्राई करने जा रहा है। वो स्टेज पे पहुंचता है लेकिन बहुत नर्वस हो जाता है, कुछ बोल नहीं पाता और ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है। अपनी हंसी को वो कंट्रोल नहीं कर पा रहा है, लेकिन लास्ट तक कुछ अच्छे जोक्स करके लोगों को हंसा लेता है। शो करके अब वो बहुत खुश है और अपने घर पहुंचता है। उसे अपनी माँ का लिखा हुआ लेटर मिलता है जो वो थॉमस वेन को भेजती थी। आर्थर उस लेटर को पढ़ता है जिसमें लिखा हुआ है, थॉमस हमारी मदद करो, तुम्हारा बेटा आर्थर और मुझे तुम्हारी मदद की बहुत ज़रूरत है। आर्थर ये सब पढ़ के बहुत शौक में चला जाता है। वो गुस्से में अपनी माँ से बात करता है तो वो बताती है कि थॉमस वेन और मैं प्यार में थे और वो ही तुम्हारा बाप है, लेकिन मैं बहुत छोटी इंसान हूँ उसके सामने, मैंने किसी को नहीं बताया, मैंने कुछ पेपर साइन किए थे जिस वजह से मैं किसी को नहीं बता सकती थी तुम्हारे बारे में और थॉमस वेन के बारे में। अब आर्थर थॉमस वेन से मिलना चाहता है, एटलीस्ट एक बार उनसे बात करना चाहता है, उन्हें हग करना चाहता है। उसे कुछ पैसे वगैरह नहीं चाहिए, बस उसे बात करनी है थॉमस वेन से। आर्थर किसी तरह एक सिनेमा हॉल में घुस जाता है जहां थॉमस वेन आए हुए हैं। थॉमस वेन वॉशरूम जाता है और आर्थर भी उसके पीछे वॉशरूम चला जाता है। आर्थर थॉमस वेन से मिलके उनको बताता है कि वो पेनी फ्लैक का बेटा है। थॉमस ये सुनते ही मना कर देता है और कहता है कि तुम अडॉप्टेड हो, मैं तुम्हारा बाप नहीं हूँ, ना ही मैंने कभी पेनी फ्लैक से प्यार किया था। थॉमस आगे बताता है कि पेनी ने तुम्हें अडॉप्ट करके तुम्हारे साथ गलत काम किए, पेनी के बॉयफ्रेंड ने भी तुम्हारे साथ बहुत सारे गलत काम किए थे जब तुम छोटे थे, इसलिए पेनी फ्लैक को गॉथम के mental hospital Arkham State Hospital में अरेस्ट करके डाला गया था। ये सब सुन के आर्थर बहुत डिस्टर्ब हो जाता है और वहीं तेज तेज हंसने लगता है। थॉमस वेन गुस्से में आके उसे मुक्का मार के वहां से चले जाते हैं। आर्थर की माँ की तबीयत अचानक बहुत बिगड़ जाती है और उसे भर्ती कराया जाता है। आर्थर भी अपने माँ के साथ है कि तभी टीवी पे मरी फ्रैंकलिन का शो स्टार्ट हो जाता है, जिसमें मरी आर्थर की तेज तेज हंसने वाली स्टैंड अप वाली क्लिप दिखाता है और कहता है कि कुछ लोग सोचते हैं कि तेज तेज हंसने से ही कॉमेडी हो जाएगी। वो आर्थर की थोड़ी बेइज्जती करता है, उसको joker बुलाता है, उसकी हंसी उड़ाता है और ये सब देख के आर्थर बहुत निराश और गुस्सा हो जाता है। उसका बचपन का फेवरेट टीवी होस्ट भी अब उसकी हंसी उड़ा रहा है, लेकिन ये एपिसोड बहुत फेमस हो जाता है और लोग डिमांड करने लगते हैं कि आर्थर को मरी फ्रैंकलिन के शो पे बुलाया जाए और फिर मरी फ्रैंकलिन की तरफ से आर्थर को शो पे एज अ गेस्ट आने का इनविटेशन आता है और आर्थर एक्सेप्ट कर लेता है। आर्थर के मन में थॉमस वेन की कही हुई बातें घूम रही हैं। वो आर्खम हॉस्पिटल जाता है और अपनी माँ की फ़ाइल निकलवाता है। वो फाइल पढ़ता है जिसमें उसे पता चलता है कि पेनी फ्लैक को मेंटल बीमारियाँ थीं, जैसे वो डिल्यूजनल थी, उसको पर्सनैलिटी डिसऑर्डर्स थे और उसने अपने अडॉप्टेड चाइल्ड के साथ गलत काम किए थे। पेनी फ्लैक के बॉयफ्रेंड ने भी बहुत सारे गलत काम किए थे उस अडॉप्टेड चाइल्ड के साथ और पेनी फ्लैक ने ऐसा होने दिया था। पेनी फ्लैक का बॉयफ्रेंड उसके अडॉप्टेड चाइल्ड को बहुत मारता पीटता था, जिस वजह से बचपन में आर्थर के सर पर कई सारी चोटें आईं। उस फाइल में पेनी फ्लैक का भी स्टेटमेंट था। पेनी फ्लैक ने बोला था कि ये सब थॉमस when ने करवाया है और उसे झूठा फंसाया है, आर्थर थॉमस when का ही बेटा है। ये सब पढ़ के आर्थर बहुत डिस्टर्ब हो जाता है, जोर जोर से हंसने लगता है, रोता है। वहाँ से वो सीधा सोफी के घर जाता है और अंदर जाके बैठ जाता है। सोफी आके कहती है कि तुम कौन हो, प्लीज़ मेरी बेटी सो रही है, यहाँ से चले जाओ। सोफी ऐसा बिहेव करती है जैसे वो आर्थर को जानती ही नहीं है। आर्थर उठ के वहाँ से चला जाता है। उसे रियलाइज़ होता है कि सोफी और उसके बीच कुछ नहीं था, वो बस अपने मन में ही सोफी को इमेजिन कर रहा था। अब आर्थर और भी पागल हो रहा है। वो रात भर अपने घर में हंसता रहता है। वो सुबह हॉस्पिटल जाता है और अपनी माँ को तकिए से उसकी सांस रोक के उसे मार देता है। उसे अब रिलैक्स लग रहा है। वो घर आके तैयार हो रहा है, नाच रहा है। उसको मरी फ्रैंकलिन के शो पे आज रात जाना है। वो नहा धो के अपने मुंह पे क्लाउन वाला मेकअप कर रहा है। तभी उसके घर पे रैंडल आता है अपने एक दोस्त के साथ। रैंडल वही कोवर्कर है जिसने इसको गन दी थी, लेकिन बाद में बॉस के सामने झूठ बोल दिया था। रैंडल आर्थर से कहता है कि पुलिस उसके पास आई थी, पूछताछ कर रही थी जो तीन मर्डर्स मेट्रो में हुए थे उसके बारे में। आर्थर कहता है कि मेरी माँ मर चुकी है, मैं खुश हूँ, सेलिब्रेट कर रहा हूँ। और फिर वो एक कैंची लेके रैंडल के गले में घुसेड़ देता है और फिर बार बार घोप घोप के उसको मार देता है। गौथम शहर की हालत अब बद से बदतर हो गई है। बहुत सारे लोग अब क्लाउन वाला मास्क पहन के घूम रहे हैं। वो मेट्रो में हुए मर्डर से इंस्पिरेशन ले चुके हैं और वो सब अब अमीरों को मारना चाहते हैं और एक साथ बहुत सारे लोग रैलियां निकालते हैं क्लाउन वाला मास्क पहन के। आर्थर फाइनली अपना मेकअप करके सूट पहन के तैयार होता है और मरी फ्रैंकलिन के शो पे पहुंचता है। वो अब बहुत कॉन्फिडेंट है। वो मरी से रिक्वेस्ट करता है कि उसे Joker कह के बुलाया जाए, क्योंकि मरी ने जब उसकी क्लिप दिखाई थी अपने टीवी शो में तो उसको Joker कह के ही उसकी बेइज्जती की थी। फाइनली Joker मरी फ्रैंकलिन के शो में एंट्री करता है। वो बहुत कॉन्फिडेंट है, दोनों बातें करते हैं और फिर Joker बताता है कि मैंने ही उन तीन वॉल स्ट्रीट वाले लड़कों को मेट्रो में मारा था। पहले तो लोग विश्वास नहीं करते, लेकिन फिर Joker बहुत सी हार्ड हिटिंग बातें कहता है। वो कहता है कि मैंने उन्हें इसलिए मारा क्योंकि ये बहुत बुरे लोग थे, आजकल हर कोई बुरा है, अगर मैं मर गया होता तो किसी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर वो अमीर लोग मरे तो सबको फ़र्क पड़ा। लोग आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे को मारते हैं। फिर वो मरी फ्रैंकलिन से कहता है कि तुम भी कुछ अलग नहीं हो, तुमने भी मेरी क्लिप टीवी पे इसलिए दिखाई ताकि तुम मेरी हंसी उड़ा सको, सब मुझ पे हंस सकें। आज भी तुमने मुझे इसलिए शो पे बुलाया है ताकि तुम मेरी हंसी उड़ा सको, बेइज्जती कर पाओ। वो चिल्ला के कहता है कि लोग मुझे पागल समझते हैं, कोई प्यार से नहीं बोलना चाहता। वो मरी फ्रैंकलिन से कहता है कि तुम्हें भी वही मिलेगा जो तुम डिजर्व करते हो, और ये कहकर वो अपनी रिवॉल्वर से मरी को लाइव शो में गोली मार के उसको मार देता है। पुलिस joker को अरेस्ट कर लेती है, लेकिन इस शो की वजह से अब पूरे शहर में joker के फॉलोअर्स हो गए हैं। हर जगह लोग तोड़फोड़ कर रहे हैं, आग लगा रहे हैं joker वाला मास्क पहन के। पुलिस कार में joker को अरेस्ट करके ले जा रही है और फिर उसके फॉलोअर्स कार का एक्सीडेंट करके joker को बाहर निकाल लेते हैं और फिर बहुत सारे लोग joker को घेर कर उसका जयकारा लगा रहे हैं। Joker भी वहाँ डांस करता है और उसके चेहरे पे जो खून था उससे वो joker वाली स्माइल बनाता है। मास्क पहने हुए बहुत सारे लोग एक सिनेमा हॉल की तोड़फोड़ कर रहे हैं जहां पर थॉमस वेन, उसकी वाइफ और बेटा ब्रूस वेन आए हुए हैं। वो बच के बाहर निकलते हैं, लेकिन एक आदमी joker का मास्क पहने हुए थॉमस वेन और उसकी वाइफ को मार देता है और बचता है सिर्फ ब्रूस वेन। फाइनली joker को पुलिस अरेस्ट करके आर्खम जेल में रखती है। वहाँ उसे नई थेरेपिस्ट से मिलवाया जाता है। थेरेपिस्ट उसे सवाल पूछती है तो आर्थर कहता है कि तुम्हें कुछ समझ नहीं आएगा। वो हंसता है और कुछ देर बाद रूम से बाहर निकलता है। उसके जूतों पर खून के निशान हैं, शायद उसने थेरेपिस्ट को भी मार दिया होगा। और यहीं पर joker 1 ख़त्म होती है। तो यार बहुत ही हार्ड हिटिंग नोट पे ये Movie ख़त्म होती है। तो I hope आपको ये मेरा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा होगा। और भी वीडियोस यार आने वाले हैं, joker 2 पे भी आएगा और मैं इसकी फ़िलॉसफी और इन मूवीज़ पे इन जनरल बातें भी करूँगा। तो ऐसे वीडियोस भी आने वाले हैं, तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक see ya, have a good day, bye.